सात्यों नमस्कार मैं हूँ नीरच पटेल और आप देख रहें नेशनल जन्मत देश में सबसे जादा बिधान सवाच्छेत्र रखने वाले सूबे उत्तर प्रदेश में चुनाओं की रणवेदी बच चुकी है अचार सहिता इलेक्षन कमीशन द्वारा लागू हो चुकी है ऐसे समय में स्वाभाविक तोर पर सत्ता पक्ष द्वारा एक वार फिर से पिछडे और दलिदबर्ग के मुखोटों को सामने रख करके उनके वर्गों को उनी मुखोटों के द्वारा बर्गलाने की कोशिस की ज पोश्टमार्टम के इस पांचमें एपिसोड में हम इस बात की चिड़फार करने की कोशिस करेंगे बास्तों में बारती जनता पार्टी में पिछडे और दलिदबर्ग के जो बड़े नाम हैं वो किसी काम के हैं या महज मुखोटा बन करके रह गए हैं किंग जॉर्ज मेडिकल यूनिवस्टी मतलब उत्तर प्रदेश की पहली और सबसे बड़े बड़ा बिस्सुविद्याले ना सिर्फ मरीजों और बिभाक के हिसाब से बलकि सिक्षक और करमचारियों के हिसाब से भी उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी मेडिकल यूनिवस् से जुड़े एक मामले में 2018 से लेकर के 2021 मतलब अफ सरकार की एक तरीके से समाप्ती हो चुकी है यानि कि योगी अधितनात सरकार के राज्ज में पिछड़े और दलिदबर्ग के तमाम सारे नेता केजीमसी से जुड़े हुए एक मामले में बारवार रिक्वेश्ट करते रहे पत्र लिखते रहे मुख्मंत्री से मिलते रहे राजपाल से मिलते रहे और चिकिस्ता सिक्षा मंत्री सुरेश खन्ना से मिलते रहे बारवार आस्वासन भी मिलता रहा लेकिन चार साल बाद इन लोगों की हैसियत बताते हुए सुरेश खन्ना जी ने कह दिया ये काम हम नह यही काम नहीं था बलकि KGMU के अंदर OVC SC बर के रिप्रिजेंटेशन से जुड़ा हुआ मामला था मामला आपको बताऊंगा लेकिन पहले समझ लीजिए कि किन लोगों के पत्रों के बाद भी सुरेश खन्ना ने साप मना कर दिया कि हम आपकी बात नहीं सुनेंगे केसव प्रसाद मौरिया, डिप्टी सियम और भारती जनता पार्टी में निर्विवाद रूप से OVC का सबसे बड़ा चहरा पिछले चुनाओं में भी भारती जनता पार्टी ने केसव प्रसाद मौरिया का चहरा आगे करके क्योंकि वही उस समय प्रदे सद्यक चुआ करते थे, उनको आगे करके पिछले बर को ये बताने की कोशिस की कि देखिये, अन्य सरकारों में तो केवल एक जाती का मुखवंतरी बनता है, हमारे यहां मुखवंतरी बनने की संभावना है लेकिन दवी जुवानी सही लोग ये बात कहते हैं कि अगर केसो प्रसाद मौरिया चुनाओ के बाद में अस्पताल में एडमिट ना हुए होते तो उनको डिप्टी सियम भी ना बनाया गया होता, खेर डिप्टी सियम बन गए, डिप्टी सियम बनने के बाद सरकार में उनकी हैसियत कितनी हैं ये वीडियो आपको साप साप बता देगा उनकी आलोचना करने से पहले ये भी तथ्था आपके सामने बता देता हूँ कि अगर मेरे सामने मजबूरी हो जाए कि आपको भारती जनता पार्टी में मजबूरी में ही किसी एक नेता को चुनना है पिछड़े वर्क के तो मेरी पसंद निश्चित तोर पर केसव परसाद मौर्या ही होंगे लेकिन दोनों की हैसियत देखिए डिप्टी सीम केसव परसाद मौर्या से जब केजीमियू के तमाम प्रोफेसर्स मिलते हैं तो वो ना सिर्फ इस मामले को ले करके पत्र लिखते हैं सुरेश खन्ना को बलकि दो दो वार फोन भी करते हैं और ये फोन प् पुष्टी है इस बात की कि हां उन्होंने फोन किये थे स्वामी परसाद मौर्या सरम बिभाग के कैविनेट मंत्री हैं पिछले वर्ग के बढ़े नेता माने जाते हैं बहुजन समाज पार्टी से उठे थे यानि कि बहुजन समाज पार्टी के कद्दावर नेता हुआ करत नहीं है कि वो भावना दिखाई नहीं देती है लेकिन भारती जनता पार्टी में उनकी हैसियत क्या है ये इस बात से पता चलता है कि इसी काम के लिए स्वामी प्रसाद मौरिया ना सिर्फ मुख्यमंत्री को फोन करते हैं मुख्यमंत्री को पत्र लिखते हैं बलकि प्रोफेसर्स के साथ में दो बार उनके ऑफिस में जाते हैं लेकिन काम नहीं होता है कौसल किसोर एक और मुखोटा दलिदबर्क से केंद्री आवासन और सहरी कार राजिमंत्री इनको बनाया गया है बेहद मिलंसार माने जाते हैं कहा जाता है कि जो भी इनके घर अपनी समस् नहीं लिखे 2018 से 21 तक तकरीवन आठ से 10 वार ना सिर्फ पत्र लिखे बलकि 4 वार उत्तर प्रदेश के यसस्वी मुख मंत्री योगी आदितनाद जी से भी मिले और योगी आदितनाद जी ने आस्वासन भी दिया यानि कि राजपाल ने भी पत्र लिखा केंद्री मंत्री प्रमुक सचिप को लिखा बाद में सारा प्रस्ताव थंडे वस्ते में डाल दिया गया इतने लोगों के अलावा बिधायक मलीहाबाद जैदेवी स्सी वर्क से आती हैं बिधायक सिकंदर पूर बलिया संजय आदव पिछड़े वर्क से आते हैं दोनों बीजेपी के हैं ल कि असली हैसियत बता देता हूं कि किस काम के लिए OVC-HC वर्ग के प्रोफेसर भाग दौड कर रहे थे इन OVC-HC के मुखोटों के पास दरसल KGMU में एक Executive Council है KGMU ही नहीं बलकि PGI, RML इन ऐसे तमाम संस्थानों में Executive Council होती है जिसको कारी परसद कहा जाता है उसका काम होता है कोई भी न्युक्ति अगर होती है KGMU के अंदर किसी भी पत पर Executive Council ही उस पर अंतिम महल लगाती है आनुसासनिक कारवाई करती है यानि कि कि किसी के उपर कारवाई करनी हो Executive Council करती है Seniority के हिसाब से किसका Promotion करना है किसको विवागध्यक्ष बनाना है ये भी Executive Council ही तै करती है Budget Management छात्रों से जुड़े हुए तमाम मामलों को Executive Council ही देखती है यानि कि महतपूर बॉड़ी होती है तो वो तमाम प्रोफेसर जो इन नेताओं के पास जा रहे थे उनका कहना था कि 200 सिक्षक हैं OVC SC वर्क से आने वाले KGMU में Assistant Professor, Associate Professor मिला करके इन 200 लोगों में से एक भी ऐसा नहीं अभी तक नजार आता है KGMU प्रसासन को जिसको Executive Council में Member बनाया जाए तो वो जागरुक प्रोफेसर न सिर्फ यह चाहते थे कि Executive Council में OVC SC वर्क के प्रोफेसर होने चाहिए बलकि वो यह भी चाहते थे कि KGMU में चार संकाय है Dental, Medical, Nursing और Paramedical इन चारों संकायों में से प्रतेक संकाय से OVC वर्क के प्रोफेसर किसी एक OVC को SC वर्क के प्रोफेसर किसी एक SC को चुन करके Executive Council में भेजें और इसके लिए मंत्री जी को करना क्या था? कैवनेट को प्रस्ताव भेजना था जो चार सालों में तमाम लोगों के कहने के बाद भी उन्होंने नहीं किया इसका मतलब मुख्यमंत्री संग चाहता ही नहीं था कि पिछडे और दलितों को वास्तविक प्रतनिजत उनका दिया जाए जबकि ऐसा नहीं है कि बोटिंग से सदस्य नहीं पहुंचते हैं एक्जेक्यूटिव काउंसिल में यूनिवस्ट्री का एक यूनिवस्ट्री कोर्ट होती है जिसको यूनिवस्ट्री सभा कही जाती है उसमें जो तमाम मेंबर होते हैं वो अपनी आपसी voting से कुछ सदस्यों का चेहन करके एक्जेक्यूटिव काउंसल में भेशते हैं तो जब voting होती ही है तो OBC वर्क का व्यक्ति अपना प्रतनीदी चुन लेगा ऐसी वर्क का व्यक्ति अपना प्रतनीदी चुन लेगा इसमें सवर्णों को तकलीफ कहा है नहीं ह लेकिन इस एपिसोड ने पिछड़े और दलित नेताओं की जिनको मुखोटों की तरह आपके सामने पेस किया जाएगा उनकी वास्तविक हैसियत भारती जनता पार्टी में आपको दिखा दी है अब सवाल ये उठता है क्या मान लीजे सत्ता बदलती है तो क्या OVCSE के लिए सब कुछ ठीक हो जाएगा बिल्कुल नहीं होगा इसलिए मैं तथा कथिद बुद्धी जीवी जमात से कहता हूँ कि अपने अपने मुफीद सरकारों के हिसाब से बुद्धी जीवी मत बनिये मतलब आज सरकार आपके मुफीद नहीं है तो आप बुद्धी जीवी बन गए आप पिछले उदलिद बर्क की बात करने लगए जब सरकारें आपके मुफीद हो गईम्तलब आप लाव लेने की इस्तिती में आ गए तो आपकी बुद्दीजीबी वो है जो इन मुद्दों को लेकर के ना सिर्फ इस सरकार में बलकि अगर सरकार बदलती है तो उन सरकारों से भी सवाल करें और इस इन चीजों को उन सरकारों के राज में लागू करवाएं देखते रहे ने संजनमत जागरुक और सजग बने रहे जै विज्ञान जै समिधान जै लोगतंत्र धन्यवाद